नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel the corrective show. Friends, आज के वीडियो में हम बात करेंगे palmistry से जुड़े एक सवाल के बारे में जो रिसेंटली एक व्यूअर ने पूछा है और लगभग हम सभी के मन में भी कई बार ये क्वेश्चन आता ही है कि अपना कौन सा हाथ देखकर लाइंस को चेक करना चाहिए, क्योंकि इस बात को लेकर कई सारे अलग-अलग मत है कि अगर आप एक लड़की हैं तो अपना लेफ़्ट हैंड देखें और लड़का है तो आप अपना राइट हैंड देखें। इसके बारे में ये कन्फ्यूज़न इसलिए भी ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि वेस्टर्न और इंडियन palmistry दोनों में ही इसे लेकर अलग-अलग राय दी गई है। जहाँ तक मेरी जानकारी का सवाल है तो मैं आपको यही सजेस्ट करना चाहूँगी कि ये दोनों ही हाथ आपकी हैं और चाहे आप एक फ़ीमेल हैं या एक मेल, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि दोनों ही इंसान हैं और दोनों ही सोचने और समझने में समर्थ हैं। तो फिर फ़र्क कहाँ हुआ? ये फ़र्क तो समाज ने अपनी सुविधा के लिए क्रिएट किया है। अदरवाइज़ एक लड़की का दिमाग तो तेरह साल की उम्र में ही उतना डेवलप हो जाता है जितना डेवलपमेंट एक लड़के के दिमाग में अठारह साल की उम्र तक पहुंच कर आता है। दिमाग का सीधा कनेक्शन हमारे हाथ की रेखाओं से जुड़ा है। हाथ में बनी रेखाओं को आप अपने दिमाग का ईसीजी या मैप भी कह सकते हैं, क्योंकि हमारे ब्रेन की फाइबर नर्व्स आपस में कनेक्ट होकर एक पैटर्न बनाती है जो या तो नेगेटिव होता है या पॉजिटिव, और इसे ही हमारी इंटेलिजेंस या थॉट प्रोसेस कहा जाता है। अब अगर हमारा थॉट प्रोसेस हर चीज़ में कमी निकालने वाला यानी नेगेटिव है तो हाथ में नेगेटिव साइंस बनने लगेंगे, और अगर हम अपने आसपास की घटनाओं को लेकर एक पॉजिटिव अप्रोच रखते हैं तो हथेली की रेखाएँ, हाथ का टेक्सचर और पाम का कलर तीनों ही पॉजिटिव सिग्नल देने लगते हैं। लड़कियों का लेफ़्ट हैंड देखने का एक रीज़न ये भी दिया जाता है कि वो कमाती नहीं है, यानी नौकरी नहीं करती और घर में ही रहकर एज ए हाउसवाइफ पति के कमाई पैसे पर ही अपना गुजारा करती है, जबकि सच्चाई इसके बिल्कुल विपरीत है। इसके दो कारण हैं। पहला तो एक हाउसवाइफ दिन के 24 घंटे में 18 घंटे लगातार मेंटली और फिजिकली एक्टिव रहती है, और दूसरा वो बचत के रूप में पैसे भी कमाती है, क्योंकि वो कहावत तो आपने सुनी होगी, a penny is saved is a penny is earned. तो इस बात में भी कोई दम नहीं रहा कि एक लड़की पैसे नहीं कमाती, इसलिए उसका लेफ़्ट हैंड देखना चाहिए। अब सीधे मुद्दे की बात करते हुए जो नतीजा एक वर्ल्ड फेमस palmist ने निकाला है वही एकदम हम सभी पर फिट बैठता है। वो कुछ इस तरह से है कि लेफ़्ट हैंड को हमारा पैसिव हैंड माना गया है, यानी हम अपनी किस्मत में पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार जो कुछ भी लेकर आए हैं उसका ब्लूप्रिंट लेफ़्ट हैंड में दिखाई देगा, और अपने इस हाथ को देखकर सिर्फ 28 साल की उम्र तक का प्रेडिक्शन किया जाता है। इसके बाद के समय और पॉसिबिलिटीज़ को अपने राइट हैंड में देखें, जिसे palmistry में एक्टिव हैंड कहा जाता है। एक बार फिर से क्लियरली रिपीट कर देती हूँ कि जन्म से लेकर 28 साल तक की उम्र का प्रेडिक्शन हमारे लेफ़्ट हैंड को देखकर किया जाता है, और 28 साल की उम्र के बाद का टाइम हमारे एक्टिव हैंड में देखा जाता है, यानी राइट हैंड में देखा जाता है। I hope आपके क्वेश्चन का जवाब आपको मिल गया है। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ लिख कर भेजिए। मुझे बेहद खुशी महसूस होती है आपके रिस्पॉन्सेज़ को पढ़कर। इसके लिए मैं आप सभी की बहुत आभारी हूँ और दिल से धन्यवाद भी देना चाहती हूँ। So friends, that's all for now. फिर मिलेंगे, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए और मेरे चैनल पर विज़िट करने के लिए एक बार फिर से thank you so much.